लगडी का जो डटकन है वे संदूक बाहर की जो लंबाईया दे रखी है और जो लगडी की मोटाई है फिक है जो लगडी की मोटाई है 2.5 cm है और यदि जो एक घन मीटर लगडी का जो तोल है वो 250 किलो है तो संदूक का तोल वेट गयाद करूँ ने को समझ में आई बात कि सबसे पहले हमें गयाद करना पड़ेगा बाहरी आयतन उसके बाद हम गयाद करेंगे जो आंतरी का आयतन है वो मेरी बात समझ रहे हुआ सबसे पहले मैं गयाद करूँगा बाहर का आयतन उसके बाद में क्या करूँगा कि जो बाहरी आयतन है उसमें से अंदर का आयतन गटा दूआ तो मेरे पास क्या आजाएगा जो लगडी लगडी है उसका आयतना जाएगा यानि कि जो टोटर लगडी है उसका आयतना जाएगा और उस टोटर लगडी के आयतन को मैं गुना कर दूना 250 से क्योंकि ये है एक घंड मीटर लगडी का तोल जो आएगा उसको इसके साथ गुना करते हूँ तो संदूक का तोल आजाएगा इतना सा गाम करना है वीडियो के हम तक बना रहना है दिल खुश हो जाए तो सब्सक्राइब करके चले जारना वरना कुछ नहीं करना है तो करते हैं इसके आज के खुशें का solution सबसे पहले जो बाहर की लंबाईया है वो दे रखिए तो मैं सीधा याद कर देता हूँ क्योंकि मेरे पास बोर्ड थोड़ा सबसे चोटा है तो मैं लिख देता हूँ बाहर ही आयतन बाहर ही आयतन बच्चा आयतन का formula क्या होता है L इंटू बी इंटू एच आई बात समझे में तो L कितना है 1.25 0.80 इंटू में है आपका 0.55 और यह सारी वेल्यों आपकी क्या जाएगी मेटर क्यूग में ठीक है अब इंट जो लगड़ी की मोटाई है बच्चा लगड़ी की मोटाई इसने दे रखी है और वो कितनी है सेंटिमेटर में है कितनी है 2.5 सेंटिमेटर यह तो आपका क्या बहुत दिख है गोटाला हो गया कोई दिखर नहीं है जो को सेंटिमेटर में है पहले इसको मेटर में बनाएंगे 2.5 है सेंटिमेटर में बनाए तो इसको मेटर में बनाना तो 100 का भाग दे देते है 100 का भाग दे देते हैं इस 0 की वज़े से तो यह पोइंट की संके यहाँ पे आ जाएगा लेकिन एक जिरो और बच गया तो इस जिरो की वज़े से यह पॉइंट यहाँ पे एक जिरो लग जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा तो यह जो वेल्यू है वो आ जाएगी 0.025 और यह वेल्यू आ गई मेटर में बलो बच्चे यहाँ तक समझ में आया छीक है इतना समझ में आने के बाद में मैं नहीं निकालता हूँ अंदर की जो अंदर की माप अंदर की माप यानि सब से पहले मैं निकालता हूँ लंबाई तो देखो लंबाई कितनी है मेरी जो बाहर की लंबाई है 1.25 है उसमें से माइनस कर दूँँगा मैं दो बार यह गटा दूँगा 0.25 प्लस 0.025 वो यहां कहा जाएगी उसके बाद जो B है वो कितना है 0.80 उसमें से गटा दो 0.025 दो बार एड़ करो इसको इसका रीजन पता होगा क्योंकि ऐसे कोशिन बहुत बार आते हैं और आ चुके हैं इसलिए में बार बार इस बोलने की हिमाकत नहीं करूँगा 0.55 सॉरी 0.55 माइनस यहां पे 0.025 प्लस 0.025 अगर कैनलेशन नहीं आरी तो भी चोटा सा मेसेज करिएगा यहां से अब इसको एड़ करिएगा इसको एड़ करने के बाद में इसको इसमें से गटा दीजिएगा इसको एड़ कीजिएगा इसमें से सब्टेक्ट कर दीजिएगा इसको इसमें से कर दीजिएगा ठीक है मैं जो इसकी नई महापाती है वो लिख देता हूँ जो मेरी लंबाई है वो तो आजाएगी मेरे पास में कितनी नहाँ पे गया जो मेरी लंबाई है वो तो आजाएगी कितनी 1.20 मेटर और जो चोड़ाई है वो आजाएगी मेरी 0.75 555 कम और यह ना 0.5 0.75 और यह आजएगी 0.50 0.50 0.50 मीटर और यह मीटर ठीक है अब लेखते हैं क्या करना है मैंने क्या बोला था जैसे मैंने बोला था वैसे जलूना मिटा दूंगा मैं मिटा देता हूं इसको आप से क्या पूछना है पैन को भी साथ में रखा करो ठीक है क्योंकि वो जी ज़्यादा जुरूरी है साथ साथ लिखोगे ना तो ज़्यादा बेटर फिलोगा यह मेरे पास नहीं लंबाई चोड़ाई उंचाए आगई यहां से मैं सबसे पहले ज़्याद करूगा जो अंदर का आइतन है यह बाहर का तो मैंने आइतन निकाला अंदर का आइतन वो कितना हो जाएगा 1.20 x 0.75 x 0.50 और यह सारी वेल्यू है वो भी मीटर क्यूब में आज़े तो अभी इस आइतन लिख दो या फिर लकडी का जो कुल आइतन है वो लिखोगे तो वो क्या आइगा जो बाहर है आइतन है उसमें से लकडी का आइतन अंदर वाली का गटा दो तो वो पहले वाला तो क्यों सा था यह वाला था 1.25 x 0.80 x 0.55 माइनस यह वाली वेल्यों 1.20 x 0.75 x 0.50 ठीक है यह जब इसका तो वो मेरा माइन है, माइन है ना वो कितना आजाएगा 0.1 और यह आएतन निकाला है तो यह आएगा मेटर क्यूग में यहां तक चीज समझ में आ गई ना तो पूरा कोश्य नहीं हूँ आप भी तक क्योंकि अभी एक नंबर कर सकता है वो कैसे क्योंकि हमें जो पूछा है वो निकाला है नहीं यह तो हमारा क्या आया है जो लकडी का तोल है वो 200 किलो है, यह तो मेरा आयतन आया लेकिन संदूग का तोल हमें निकालना है मैंने क्या बोला तो जो मेरा आयतन आएगा उसको क्या खरूँआ इस तोल से बुना कर दूँगा ना तो वो क्या आजाएगा मेरा क्या आजाएगा? वो आजाएगा कुल संदूग का तोल तो यहाँ से देखिए संदूग का कुल तोल बराबर जो मेरा मान आया है 0.8 गुना इसको इससे multiply कर दूँगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा यह 0 इसकी वज़े से हट जाएगा और यह value मेरी multiply करने के बाद में आदेगी 25 केज़े question समझ में आया होगा नई समझ में है तो बच्चा comment कर देना काफी अच्छा question है ऐसे question ही पूछे जाते हैं पीक